रोज़ रोज़ वही सब्जी दाल खाकर बोर हो चुके हैं तो बेसन की ये नई रेसिपी बनाइए। सुबह के खाने में बनाइए या शाम के खाने में, बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के बेसन लिया है। अब इसमें डालेंगे दो चुटकी हींग, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है और डाइजेशन के लिए सही रहता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच के इतना हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। तो इसे सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बेसन को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच जितना तेल। तो यहाँ पे आप कोई सा भी तेल डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे सरसों का तेल डाल रही हूँ। इससे जो मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनता है। तो दो चम्मच तेल डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका डो बनाकर तैयार कर लेना है। एक साथ हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। सॉफ्ट डो एकदम नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो जिस तरीके से हम आटा गूंदते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसे गूंद कर तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सॉफ्ट डो बनकर तैयार हुआ है। तो इसके हम कर लेते हैं दो टुकड़े और इसके बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो जैसे हम रोटी के लिए पेड़े बनाते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसके पेड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। फ्रेंड्स, ये जो रेसिपी है ना बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनने वाली है। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए। बहुत ही ज़्यादा ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो बॉल्स बना लिए हैं। अब यहाँ पे चकले पे हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और ये बेलन पे भी हम ऑयल लगा लेते हैं। और जो हमने बेसन के पेड़े बनाए थे ना, उसे इस तरीके से हमें चकले पे रख के पहले दबा लेना है और उसके बाद हमें इसे बेल लेना है। तो जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, उससे थोड़े से छोटे साइज में हमें इसे बेल लेना है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसे बेल रही हूँ और इसे बेलना बहुत ज्यादा आसान है। बेलने के बाद इस तरीके से साइड में फटे फटे से दिख रहे हैं ना थोड़े बहुत, तो उसे अच्छे से हमें ठीक कर लेना है। और इसकी थिकनेस है ना इस तरीके की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए। तो दोनों मैंने बेसन की रोटी बेलकर तैयार कर लिया है। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पानी में बॉयल आना शुरू हो जाए ना, तो एक एक करके हम बेसन की ये रोटी डालेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बेसन की जो रोटी हमने बनाई थी ना, दोनों ही रोटी मैंने पानी में डाल दिया है और लगभग पाँच मिनट के लिए इसे हमें अच्छे से बॉयल होने देना है। तो आप देख सकते हैं काफी अच्छे से बॉयल हो गया। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और एक एक करके हम इसे निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं बॉयल होने के बाद ये काफी ज्यादा फूल गया है और बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो इस तरीके से हमें एक एक करके निकाल लेना है। दूसरे भी हम निकाल लेते हैं। तो निकालते टाइम ये देखिए ये टूट गया है। ऐसा हो जाता है कभी कभी, क्योंकि इसको हमने सबसे पहले डाला था ना, तो ये ज्यादा बॉयल होने के कारण ये फट गया है। लेकिन हमें कोई भी टेंशन की बात नहीं है, इसकी हम बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने वाले हैं। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है, यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच इतना साबुत धनिया लिया है और सौंफ, जीरा, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च पाउडर, इतना हमें मसाले ले लेना है। सौंफ और जीरा मैंने एक छोटे चम्मच जितना लिया है। सारे मसाले को हम डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये मसाले बनकर तैयार होते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एक बड़े चम्मच जितना लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। आप इसकी जगह पे साबुत लहसुन अदरक भी डाल सकते हैं। और दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने इसे रफली कट करके इसमें डाल दिया है। तो बिना पानी डाले इसे हम अच्छे से पीस लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बढ़िया से इसका पेस्ट बनकर तैयार हो गया है और इसकी जो थिकनेस है ना एकदम परफेक्ट है। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से हमें मसाले पीसकर तैयार कर लेना है। बहुत ही बढ़िया ग्रेवी इसकी बनती है। और इधर जो हमने बेसन की रोटी बनाकर बॉईल किया था ना, वो अच्छे से ठंडा हो गया है। तो चलिए इसे अब हम कट कर लेते हैं। तो आप अपनी पसंद से इसे कट कर सकते हैं। मैं डायमंड शेप में इसे कट कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा। इससे मुझे पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है या नहीं आ रही है। तो आप देख सकते हैं मैंने सारे बेसन को अच्छे से कट कर लिया है और ये डायमंड शेप में मैंने कट किया है। बहुत ही ज़्यादा देखने में बढ़िया लग रहा है। आप इसे फ्राई करके भी नाश्ते में खा सकते हैं, लेकिन हम इसकी सब्जी बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनने वाली है फ्रेंड्स। और जो टूट गए थे ना उसे भी हम कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से कुछ भी हमारा वेस्ट नहीं होना चाहिए, हमें इसे कट कर लेना है। इसलिए कोई टेंशन की बात नहीं है, लास्ट में हमें कट करना ही था इस बेसन को। तो इस तरीके से हम सारे टूटे हुए बेसन को कट कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से कट हो जाते हैं। कट करने से आपको पता चल रहा होगा कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो आप देख सकते हैं सबको मैंने कट कर लिया है। तो आप इसको क्या नाम देना चाहेंगे, बेसन की कतली, besan ki sabji या फिर बेसन की गट्टे वाली सब्जी, तो जो भी नाम देना है आप दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बड़े चम्मच जितना हमने इसमें डाला है सरसों का तेल। आप अपनी मनपसंद की किसी भी कुकिंग ऑयल में इसे बना सकते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है पंच फोरन यानी कि फाइव स्पाइसेस। आप इसकी जगह पे नॉर्मल जीरा भी डाल सकते हैं। तो जैसे ही मेथी जीरा का कलर चेंज हो जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो दो बड़े साइज के प्याज मैंने बारीक कट करके डाला है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा हमें भून लेना है। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा हींग। इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छे से। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है, और एक छोटे चम्मच जितना हल्दी पाउडर। इसे सबसे पहले हमें डालकर अच्छे से भून लेना है। गैस का फ्लेम अभी हमें लो पे रखना है। जैसे ये मसाले थोड़े से भून जाए ना, तब हम इसमें पीसे हुए मसाले डालेंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फ्रेंड्स इस टाइम पे मसाले डालकर भूनने से। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। बहुत ही बढ़िया ये मसाले बनकर तैयार होते हैं।
तो सारे मसाले को मैंने डाल दिया है, अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बेसन की और भी रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बेसन की सरसों वाली सब्जी मैंने बनाई है। उन सारी रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप आसानी से देख सकते हैं। तो सारे मसाले को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच जितना सब्जी मसाला। कोई से भी ब्रांड का आप सब्जी मसाला डाल सकते हैं, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जितना गरम मसाला। गरम मसाला आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छे से। एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स, अगर आपको लहसुन का फ्लेवर नहीं पसंद है, लहसुन नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। ढक के इसे भूनेंगे। मसाले से जब तेल अलग होने लगे ना, आप देख सकते हैं मसाले से तेल अच्छे से अलग होने लगा है। इसका मतलब हमारा जो मसाला है ना बहुत ही बढ़िया से पक गया है। तो इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पूरे घर में मसाले की खुशबू फैल गई है, बहुत ही बढ़िया मसाले बने हैं। तो जो हमने बेसन बॉईल किया था ना, उसका पानी बचा था, तो उस पानी को सबसे पहले हम इसमें डालेंगे और अलग से एक बाउल पानी इसमें डालेंगे। तो जितनी आपको ग्रेवी चाहिए आप अपने हिसाब से ग्रेवी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और एक छोटे चम्मच जितना कसूरी मेथी। तो इस तरीके से हाथ पे रख के मसल के कसूरी मेथी डालें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। तो कसूरी मेथी डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। धनिया डालने के बाद जो हमने कतली कट करके रखा था ना बेसन वाली, उसे हम डाल देते हैं। तो इस टाइम पे बेसन की कतली हम ग्रेवी में डालते हैं ना, तो अच्छे से ग्रेवी बेसन के अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी besan ki sabji बनकर तैयार होती है। तो बेसन की कतली डालने के बाद अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ग्रेवी से आपको पता चल रहा होगा कि कितनी बढ़िया सब्जी हमारी बनने वाली है। तो इसे हमें ढक के पकाना है, बीच बीच में हमें इसे चलाते रहना है, चेक करते रहना है। पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अच्छे से ये सब्जी हमारी बन चुकी है और इसकी जो ग्रेवी है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा थिक हो गई है। तो जितनी हमें ग्रेवी चाहिए वैसी ही थिक हुई है। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी की जो थिकनेस है ना एकदम परफेक्ट है और सब्जी हमारी देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हमारी ये सब्ज़ी बनी है, एकदम यूनिक तरीके से मैंने besan ki sabji बनाई है फ्रेंड्स। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और यहाँ पे दो हरी मिर्च को मैंने बीच से कट कर लिया है, उसे डाल देते हैं और बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर हम डाल देंगे और कम से कम दो मिनट के लिए इसे ढक के छोड़ देते हैं ताकि धनिया का जो फ्लेवर है ना अच्छे से सब्जी में आ जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हमारी बेसन की मज़ेदार सी सब्जी बनकर तैयार है।
एकदम मुंह में पानी आ रहा होगा इसे देख के। बहुत ही ज़्यादा चटपटी ये सब्जी बनकर तैयार हुई है। इस सब्जी को आप रोटी, चावल, पूरी, पराठे के साथ खाइए, सभी के साथ ये सब्जी बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। लुक वाइज आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मज़ेदार ये सब्जी लग रही है। बहुत ही ज़्यादा चटपटी सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स वही रोज़ रोज़ के सब्जी दाल से अगर आप बोर हो चुके हैं तो इस तरीके की यूनिक सी besan ki sabji बनाइए। सभी को आपके घर में ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेगी और देखने से आपको पता चल रहा होगा कि ये सब्जी कितनी ज़्यादा लुक वाइज टेम्पटिंग लग रही है। आप देख सकते हैं बेसन भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो आप अपनी पसंद से सुबह में बनाएं या शाम में बनाएं, जब भी आपका दिल करे इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। लेकिन फ्रेंड्स मैं खाने वाली हूँ इसे गर्मा गर्म चावल के साथ। चावल के साथ ये जो सब्जी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप किस तरीके से इस सब्जी को खाते हैं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और किस तरीके से आप ये सब्जी बनाते हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ग्रेवी की जो थिकनेस है ना एकदम परफेक्ट है और ये जो सब्जी है ना ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और थिक हो जाती है, तो उस हिसाब से पानी आप इसमें एडजस्ट करें। तो गर्मा गर्म चावल के साथ ये besan ki sabji फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। आप देख सकते हैं देखने में ये कितनी ज़्यादा माउथ वाटरिंग लग रही है। तो भाई मुझसे तो अब बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ चावल और बेसन की गर्मा गर्म सब्जी खाने। मैं आपको खा कर बताती हूँ बेसन हमारे कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं ना। तो चलिए भाई फटाफट से खाना शुरू करते हैं। तो मैं आपको खा कर बताती हूँ। बहुत ही ज़्यादा besan ki sabji टेस्टी बनी है और चावल के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लग रही है। मेरी मानिए तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा सभी को ये आपके घर में पसंद आएगी। और बेसन की जो कतली है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो इस तरीके से आप गर्मा गर्म बेसन की चटपटी सी सब्जी बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। और हाँ फ्रेंड्स, कहाँ से आप ये रेसिपी देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और आपको ये रेसिपी पसंद आई या नहीं आई वो भी ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.